नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडिया वर्सेस नीदरलैंड के t20 world cup के मैच के बारे में। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। इंडिया ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया, जो उनके लिए बिल्कुल ही सही साबित हुआ, क्योंकि इंडिया के जो बैट्समैन थे उन्होंने बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखाया हमको इस मैच में। तो चलिए बात करते हैं इंडिया की तरफ से किसने कितने रन बनाए और नीदरलैंड की तरफ से बॉलिंग कैसी देखने को मिली हमें। इंडिया की तरफ से ओपनिंग करने आए के राहुल और रोहित शर्मा। के राहुल बहुत जल्दी ही पवेलियन लौट गए एलबीडब्ल्यू आउट होकर। बाद में रोहित शर्मा और कोहली ने पारी को अच्छे से संभाला। रोहित शर्मा ने तिरपन रन की पारी खेली और विराट कोहली ने बासठ रन बनाए। फिर रोहित शर्मा भी आउट हो गए। उसके बाद सूर्य कुमार यादव आए मैदान पर। सूर्य कुमार यादव ने बहुत ही अच्छी पारी खेली, इक्यावन रन बनाए पच्चीस गेंदों में। उन्होंने दो सौ की स्ट्राइक से बैटिंग की, जिसकी वजह से इंडिया का स्कोर एक सौ अस्सी तक पहुंच गया दो विकेट के नुकसान पर। बात करें नीदरलैंड की बॉलिंग की, तो नीदरलैंड की जो बॉलिंग थी वो हमको ज़्यादा अच्छी देखने को नहीं मिली। वहीं पोल ने चार ओवर डाले, बत्तीस रन दिए और एक विकेट ली। फ्रेड ने भी चार ओवर डाले, तैंतीस रन दिए और एक विकेट ली। सिर्फ दो ही विकेट ले पाए नीदरलैंड के खिलाड़ी। फिर बाद में जब नीदरलैंड बैटिंग करने आए तो एक टाइम पे ऐसा लग रहा था कि ये ट्राई करेंगे, ये स्कोर के थोड़ा पास तक पहुंचने की कोशिश करेंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, क्योंकि नीदरलैंड बीस ओवरों में सिर्फ एक सौ तेईस ही रन बना पाई नौ विकेट के नुकसान पर, और इंडिया ने ये मैच आराम से जीत लिया छप्पन रन से। बात करें नीदरलैंड की बैटिंग में तो सबसे ज्यादा टीम ने रन बनाए, बीस रन बनाए पंद्रह गेंदों में। अब बात करते हैं इंडिया की बॉलिंग। इंडिया की बॉलिंग हमें बहुत ही अच्छी देखने को मिली। भुवनेश्वर कुमार वापस फॉर्म में आ गए हैं, ये बहुत ही अच्छी खबर है इंडिया के लिए। तीन ओवर डाले, दो विकेट लिए, नौ रन देकर, और ये पावर प्ले में ही दो विकेट लिए, जो बिल्कुल ही अच्छा हुआ इंडिया के लिए। वहीं अक्षर पटेल ने भी चार ओवर डाले, दो विकेट लिए, अठारह रन देकर। अश्विन ने भी चार ओवर डाले, इक्कीस रन दिए, दो विकेट ली। इंडिया के लिए कुछ गुड न्यूज भी है, लेकिन कुछ बैड न्यूज भी है। इंडिया के लिए गुड न्यूज ये है कि रोहित शर्मा वापस अपनी फॉर्म में आ गए हैं, लेकिन के राहुल की जो फॉर्म है वो अभी भी चिंता का विषय बनी हुई है रोहित शर्मा के लिए और टीम के लिए, क्योंकि अगर के राहुल अच्छी फॉर्म में नहीं आएंगे तो इंडिया पावर प्ले में अच्छा स्कोर नहीं कर पाएगी, और ये बहुत ही चिंता की बात है इंडिया के लिए। और इंडिया के लिए गुड न्यूज़ ये भी है कि विराट कोहली है वो अच्छी फॉर्म में चलते हैं, चल रहे हैं। लगातार दूसरे मैच में फिफ्टी लगाई उन्होंने, और सूर्य कुमार यादव का तो पता ही है भाई साहब, ये तो खतरनाक बल्लेबाज है। मैच के दौरान हमको एक और अच्छा मोमेंट देखने को मिला था, जहां पर एक लड़के ने एक लड़की को प्रपोज किया और वो एक्सेप्ट कर लिया। ये मैच का सबसे स्पेशल मोमेंट। सो बस दोस्तों, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे आप सभी के लिए एक और ऐसी वीडियो लेके।